पुर्धान मंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली के जवाहलाल नेहरू स्टेडियम में पीम स्वरीदी योजना के थैद बड़ी सोगा दी एक लाख लाभारती को बिना गैरेंटी लोन की राश्वी ट्रांस्वर कर दे गई है इस मौके पर पुर्धान मत्री मोदी ने कहा कि पीम स्वरीदी योजना रहेडी पट्री ठेले पर काम करने वाले लाखो परिवारों का संबल बनी है तो वैपर स्ट्रीट वेंडर्स ने भी आपकी बाहर बीजिपी चार सो पार को पुड़ा कराने का भरुसर जिताया पियम मोदी सबका साथ सबका विकास के संकल्प के साथ देश को आगे बढ़ा रही है देश में कोई गरीब ना हो, कोई भी आर्थिक रूप से पीछे ना चूटे इसको लेकर मोदी सरकार हर मुम्किन प्रयास कर रही है जो हमारी जिंदगी और अर्थ बिवस्ता का हिस्सा है उनके लिए मोदी सरकार की योजनाए धरातल पर पूरी हो रही है इसी कड़ी में दिली के जवाहर लाल लहरू स्टेडियम में प्रधान मंत्री मोदी ने पीम स्वानिधी योजना के तहट एक लाख लाभार्थियों को बिना गैरंटी लोन की राशी ट्रांसपर की तो लाखो रेड़ी पट्री पर काम करने वाले और दुकान लगाने वाले परिवारों के चहरे खिल उठेगे पर उसके बाद वह पास हुआ हमने लोन पूरा बरने के बाद में बीजार मिलें तब दशार मिलें दशार पूरे अच्छी तरह मिलें कोई भागदारी कुछ नहीं हुई हमारे एक साथी लोन पास हो गया है और साफ ताही ब्यार लगाते हैं यह स्ट्रीट वेंडर के 24 के चुनावी रण में दिल्ली की जनता ने पी एम मोदी की गैरेंटी पर भरोसा जताया है और अब तो स्ट्रीट वेंडर को भी भरोसा है कि अब की बार एंडी ए 400 पार पीम मोदी ने ऐसे तमाम गरीब परिवारों को ना सिर्फ रोजगार का अफसर दिया बलकि लाखों स्ट्रीट वेंडर के सपनों को पूरा करने में मदद की है 1 जून 2020 को पीम स्वानिधी योजनाल लॉंच होने से अब तक 82 लाख रुपे से अधिक का लोन देश भर के 62 लाख से अधिक स्ट्रीट वेंडरों को दिया गया है वीऊल पर्रच रट्टन दिपो झाल झाल